ना खोया ना पनीर और ना ही घी सिर्फ एक कप दूट से हम बनाएंगे बहुत ही योनिक और लाजवाब मिठाई तो आप सोचेंगे कंडेंस मिल्क तो नहीं नहीं कंडेंस मिल्क भी हम नहीं डालेंगे हम इसे एक सिक्रेट चीज के साथ बनाएंगे तो वो सिक्रेट चीज क्या है इसे जानने के लिए आपको वीडियो को फुल वाच करना पड़ेगा तो हम वीडियो पे बने रहेए अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक चरूर कर दीजेगा ये रेजबी पहुत जेट पेट और सिर्फ 5-7 मिनट के अंदर बन कर तयार हो जाती है तो देर की सबात की आईए बनाना शुरू करते हैं बनाने के लिए हम लेंगे एक कप मलाई के साथ दूद दूद हमने फूल क्रिम लिया है और ये दूद थोड़ा कुनगुना है जादा गर्म दूद नहीं लेना है और नाहीं विल्कुल ठंडा दूद लेना है साथ में डालेंगे हाफ कप दूद पाउडर दोस्तों दूद पौडर हमें वही लेना है जिससे हम मिठाई बनाते हैं बच्चों को ये दूद नहीं पिलाया जाता है और ये दूद पौडर किसी भी किराने के शौप पे आराम से मिल भी जाता है फिर हम क्या करेंगे कि अभी हम इसे गैस पे नहीं चड़ाएंगे इसे हम एक से डेड़ मिनट लगेगा अच्छे से इस गुनगुने दूद में ही मिला लेंगे ताकि इसमें के सारी गुठलियां खतम हो जाएं तो आप देख सकते हैं, सारी गुठलियां खतम हो गई हैं, अब इसे हम साइड में रखेंगे और लेंगे एक मिक्सी जार, उसमें डालेंगे चार बड़े चमच, चीनी और साथ से आठ डालेंगे काजू, इसके बाद डालेंगे दो बड़े चमच, यानि खाने वाले चमच स तो आप उसे भी डाल सकते हैं, तो देखिए हमने इसे पीस कर तयार कर लिया है, बिल्कुल फाइन पौडर बन चुका है, तो चलिए अब हमने जो दूद मिक्स करके रखा हुआ है, उसी में इसे मिला देंगे, और अभी हम इसे गैस पे नहीं चड़ाएंगे, अब हम कैस करेंगे, और इसे गैस पे चड़ा कर बिल्कुल धीमी आज पर पकाना शुरू करेंगे, इसे लगबक दो मिनट तक हम ऐसे ही धीमी आज पर चलाएंगे, तो ये धीरे धीरे दूद कढ़ा होने लगेगा, दोस्तों हमारा देश ऐसा है, जहां हर एक महीने में कोई न कोई त्योहार आ ही जाता है, जिसका हमें खाष इंतजार भी रहता है, ऐसे में कई परकार के पकवानों के साथ साथ, खासकर मिठाईः जरूर बनाई या बजार से मंगवाई जاتी हैं, लेकिंग जैसे ही त्योहार आना शुरू होता है, बजार में तरह-तरह की मिलावती तो आप इस मिठाई को घर बनाएए और यह पहुत ही ज्यादा हाइजिनिक बनकर तयार होगी इसमें कोई मिलावट नहीं होगा क्यूंकि इसे हम अपने घर पे और अपने हाथों से बनाए होते हैं और बहुत कम खर्च में असानी से यह पन भी जाती है तो चलिए अब हम ऐस इसे ही धीमी आज पर इसे छोड़ देंगे और आगे का जो हमारा सिक्रेट है उसे देख लेते हैं तो देखिए दोस्तों यहां हमारा सिक्रेट है ब्रेड और इसे हमने फ्रीज में रखा हुआ था दो दिन से फ्रीज में रखने के बाद इसके साइड बहुत आसानी से नि इसलिए मैं इसे निकाल रही हूँ और इसे फेकेंगे नहीं इस साइट्स की रेस्पी हमारे चैनल पर पड़ी हुई है आप उसे जाकर देख सकते हैं अब हम क्या करेंगे कि इन ब्रेड को तोड़कर अच्छे से मिक्सी जार में डालेंगे और इसका पाउडर बना लेंगे का साइट्स काट रही थी उस बीच दो से तीन बार मैंने इस दूद को चलाया भी था इसे कंटीनिव चलाना पहुत जरूरी होता है क्योंकि इसे बनने में टाइम नहीं लगता सिर्फ पांच मिनट में ये बन जाता है बिल्कुल दो से तीन मिनट चलाने के बाद ये गाड दालने के बाद चलाते हुए पका लेंगे तो आप देख सकते हैं इस मिठाई को मैं बिना घी डाले ही बना रही हूं फिर भी ये बिल्कुल पैन में चिपक नहीं रही है इसके लिए हमें घी की जरूरत तो नहीं होती है लेकिन दूद मलाई के साथ होना चाहिए आप के उपर ट्रांस्वर कर लेंगे आप देख सकते हैं इसका बिल्कुल नैचरल कलर आपको दिख रहा है ये कितना सफेद बिल्कुल क्ला कंद के जैसा धिकि रहा है कोई भी यह नहीं कह सकता कि आपने इसे ब्रेड से बनाया है बिल्कुल काजू मावा और मावा के जैसा दिख भी रहा है और इसका स्वाद भी लगभग वैसा ही होता है यह भी बहुत गरम है इसलिए इसे ऐसे ही रैपिंग पेपर पर घुमाते हुए दबाते हुए थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और फिर देखिए हाँ से चूने लायक हो चुका है तो मैंने इसे चौपिं से लपेट कर रोल बनाकर एक से डेड़ घंटे के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रख देंगे दोस्तों आप से एक चोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर किजेगा दोस्तों आप कमेंट तो कर देते है बट लाइक करना भूल जाते हैं तो प्लीज आप वीडियो को लाइक किजेगा और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर किजेगा अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन और पे क्लिक कर दीजेगा ताकि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहें दोस्तों अगर मेरी रेस्पी में कोई कमी हो तो प्लीज आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो देखिए मैंने एक घंटे के बाद इसे निकाल लिया है यह अभी थोड़ा सा सॉफ्ट है लेकिन इस पंखुडी को भी छोटे पीस में काटकर तयार कर लिया है आप देख सकते हैं फिर इन दोनों को चॉपिंग बोर्ड पे ऐसे ही फैला देंगे और इसके उपर रोल को घुमाएंगे थोड़ा सा बिलकुल हलके हाथों से दबाते हुए हम इस रोल को कटे हुए पिस्ता और कुल आपके पंखुडी पर घुमा देंगे दोस्तों आप चाहें तो इस मिठाई को केसर के धागे और भी ड्राइफ रूट या फिर चान्दी के वर्फ से भी सजा सकते हैं तो आप देख सकते हैं यह कितना टैम्टिंग कितना सुन्दर दिख रहा हैं सजने के बार तो किंच या हाफ हिंच के अपने हिसाब से भी काटकर त्यार कर सकते हैं मैं इसके कुछ पतले पीस और कुछ हलके मोटे पीस काटकर त्यार कर रही हूँ तो देखे दोस्तों देखने से ही आपको लग रहा होगा कि यह मिठाई कितनी स्वादिष्ट बनी है बिलकुल भी यह नाइफ में चिपक नहीं रही है बहुत ही अच्छी दानेदार मूं में जाते ही घुल जाने वाली मिठाई बनकर त्यार हुई है दोस्तों इस मिठाई को मैंने खुद 2-3 बार बनाई है उसके बाद आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसली आप बिना फेल इस मिठाई को बन या भी हमने जलाकर रख दिया है आपको मैं इस मिठाई को तोड के भी दिखा रही हूँ देखिए फिल्कुल मावा जैसे दिख रही है ना यह मिठाई तो आप इस रेसिपी को एक बार अपने घर पे जरूर ट्राइ किजेगा तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और यह प्रेस बाइद सियुक्त रLP अदो अगरेड़न के दिख रही है जिए सक्छी मेरी मावाचिंदा घर झाली ठास यह कुटीट था एर ट्यू जो afternoon भी दो